एलो स्टुडेंट गुड मॉर्डिंग एंड वेलकम तुद आर्गेनिक क्लास हम लोगों का इंटरफेस फिर हो रहा है नहीं लेक्चर के सांथ अल्रेडी हम लोगों ने चार क्लास देख चुका है जिसमें हम लोगों ने हैलोल के नहीं से स्टार्ट किया था और प्रिपरेशन तक पहुंचे थे प्रिपरेशन में हमने स्टार्ट किया था और कुछ रियक्शन भी देखे थे जिसमें बहुत से हम लोगों ने स्टार्ट किया था तो मैं एक पर फिर रिमेंट कर देना चाहता हूं उस लेक्चर को जह हम लोग ने लास्ट क्लास में देखा था तो हम लोग ने देखा था लास्ट क्लास में कि हैलो एलकेंस और हैलो एरिंस इसको बनाया कैसे जाता है इसका निर्मान कैसे किया जाता है कि लाश्ट प्लास में यह चीजह हमने देखी थी और उसमें एकसन देखा था कि अगर कि रियाक्शन जो है वह म्य लुकास रियेजैंट के सांथ हो राया है तो रियाक्शन कैसे हो रहा है product में हमें क्या मिल रहा है सब product के रूप में हमें क्या प्राप्थ हो रहा है ठीक है तो ये सारे चीजे देखी थी हमने lamb preparation की देखा था alcohol का alcohol से हमने बनाया था alkylaid health leg preparation के द्वारा जिसमें हमने sodium bromide लिया था और उसका reaction कराया था नाम नाम था रोजन ब्रॉमाइट और उससे हमने प्राप्त किया था अलकायल ब्रॉमाइट ठीक है तो यह दो और एक्षन हमने देखा था कि अब हम आज हम लोगों को देखना है कि और गेनिक कि और गेनिक क्यमिस्ट्री के अंदर किसके अंदर देखना है और गेनिक क्यमिस्ट्री के अंदर जिसको हिंद्ली में बोला जा रहा है कार्बनिक कार्बनिक रसाइन क्या बोलना है हम लोग कार्बनिक रसाइन कि इसमें जो पहला चाप्टर हम लोग ने इस्टार्ट क्या था पहला चाप्टर जो हम लोग ने स्टार्ट क्या था उसका नाम था है लो एलुकेंस एड़ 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 हमारे पास क्लासिफिकेशन और जो थर्ड था उसमें हम दोगों ने देखा था नेचर आफ सी एक्स बॉंड जिसमें हमने बताया था कि है लोजन का इलेक्रो निगेटिवीटी जो है वह ज्यादा है तो डियू टुदेश है है लोजन की ऊपर आ रहा था निगेटिव क्योंकि है लोजन की आफ अदाओर ज्यादा था किसे कार्ण से तूस्सें हम लोग ने इस्सक्राट क्या था उसको समझा था और चौथा आपजेटिव था हमारे पास वह था क्याला इस्टूरेंट हमारे पास चौथा आपजेक्टीव था प्री पारेशन無 के हैं-दjust what था जो एक नमबर में जो हम लोग उने स्टार्ट किया था वोई स्टार्ट किया था फ्रॉम है लोको इससे मनाया था उन्वोगों और पहला हम लोगों ने देखा था यह मैं लूकास कि रिएजेंट क्या देखा था student लुकास रियेचेन और B में हम ने देखा था लैब प्रीपरेशन क्या देखा था लैब प्रीपरेशन एक हम देखा था फिछले लेक्षर में अब हमें आज इससे आगे चलना है और हमें और भी तरिके शीखने है है कि हमें अलकाइल है कैसे बनाना है या राइल है कैसे बनाना है ओके स्टुडेंट सो देखते हम लोग आगे बालते हैं इस रेक्चर में और और प्रिपरेशन देखा रहे एल्कोहल के अंदर या भी हमें चलना है हुआ है ठीक है तो हम लोग सी में देखते हैं अल्कोहल के अंदर सी में इसका नाम क्या दे दिया है सी और यहां पर लिखा जाए है फ्रॉम फ्रॉम फॉस्फोरस फॉस्फोरस ट्राई हैलाएंट किसके दुआरा हम हैलो एल्के बना रहे हैं हमारे पास क्या है इसका रेक्षन में ने करा दिया फॉस्फॉरस is किसके सांथ करा दिया फॉस्पोरस ट्राई हैलाइट के सांथ किसके सांथ रेक सम करा दिया फॉस्पोरस ट्राई हैलाइट के सांथ इसका नाम है फॉस्पोरस फॉस्पोरस ट्राई हैलाइट क्या नाम है इस्टूडिक Phosphorus Trihalet यहाँ पर हम देखते हैं हमारे पास आ जा रहा है 3 R और X प्लस बाहर निकल जा रहा है H3 और PO3 इस compound का नाम हो जाता है Phosphorus Ac क्या नाम हो जाता है Phosphorus Phosphorus तो हम ले लेते हैं यहाँ लेते हैं जाहां X वराबर CL भी हो सकता है और DR भी हो सकता है यानि हमारे पास हैलोजन के रूप में जो है वा क्लोरीन भी हो सकता है और ब्रोमिन भी हो सकता है अब हम लोग देखते हैं मान लीज़िये R वराबर हमने लेदिया यहाँ देखते हैं मान लीज या ब्रप रवर में ले लिया CH 3 डिर डिया रिख ट्यूटें आलकायल वालज तक on अलकायलël यानि मीधाल सिँ बात है और X वराबर में ले लिया एक्स बरावर क्या ले लिया इस्टूडेंट एक्स बरावर क्या ले लिया इस्टूडेंट एक्स त्री और एक्स बरावर हमने क्या ले लिया इस्टूडेंट इस्टूडेंट अब जहां जहां हमारे लिए एक्सम में आर है वहां पर हमें क्या रख देना है और जहां पर ए एक देखते हैं कि माल जीए मैंने ले लिए आर बराबर शी एस थीरी सी एस थीरी वेच इन मोले लेना है वैलेंस के लिए सी एच परी है और यहां भी मैंने क्या ले लिए विच पीम लेना है स्झी है और है और यहां क्या लिए पुछ डागे है आप मैंने हमें इसका रियंश्ट करा देना है पी बीया तो है मैं मुंद ले दिया खेए わかी यहां भी हो般 किल और अभी में चैने की अप्रिया लिए अब देखे़ यहां से हमारे पास कितने अलक्याइख है थे और क्लोरीन कीठे जरू होगा और यहां से यह गट होगा, देखा जाए हमें क्या मिलता है, फिर मिल जाएगा हमारे पास तीन मूल CH3, और इसके साथ हमारे पास क्या आ जाएगा, तो यह अपना रियक्षन हुआ, यानि हमने अल्गोहल को क्या चीज में कंवर्ट किया, यह अपने पास क्या हो गया, अपने पास क्या हो गया, अब रहावार, ड्रफिनेशन का, अगर आप से पुछा जा रहा है इसका डेफिनेशन का, आप इसको कैसे रेटिंग में लिखे, तो आपको बताना है कि जब अब यानि जब आप बोलोगे की अल्गोहल की रिया के साथ होती है तो अब मैं फॉस पॉरस एशिट मिलता है क्या होता है इस्टूटेंट फोसफोरस एशिट आप यहां फे तोट्स आप पेंटा वेलेंट एटम कैसा एटम होता है या पेंटा वेलेंट एटम ठीक है तो यह जहां भी चुड़ा रहेगा कितना बौंड के साथ उपस्तित रहेगा पांच बौंड के साथ अगर यहां पर आपके पास आ जाता है एक्सनिर प्यों क्या जाता आपी इस तुरिए रिट्ट है पॉस्पॉर पूस्पोरिह अगर यह हम पी ऑक्सीजनद के जगह पर धीन के जगह पिल पर हमारे पस तीन आजा तो इसका नाम हमinku कैसे रिखना है हॉसस्पोर ऑस्पोरस क्रिक कि पर को इसको आप लोग पैरा मेतर तालुकास, दूसरा था हमारे पास लैग प्रिपरेशन और तीसरा हमारे पास क्या है, फस्पोरस ट्राय है लेट केशन, ठीक है? अब नेक्स्ट मेतर्ड पे आते हैं हम केल बहुत से अलगाईल हैलाइट कैसे बनाया जा रहा है, जिसका नाम दे दिया जाए डी, क्या नाम दे दिया जाए इस्टूडेंट, डी, डी, अब यह हम लोग बनाएंगे फ्रॉम, फस्फोरस, फ्रॉम, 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 प्रेक्षन हमारे पास क्या बनता है सबसे पहले ले लिया जाए आज और इसके साथ क्या ले लिया जाए एलको है इसके साथ अप्लाइं कर दिया जाए पी-सी-उल-फाइब का इसका अप्लिय कर दिया जाए पी-सी-उल-फाइब का जिसका नाम है स्टुडेंट जाए अब या किसके साथ पूस्फॉरस पेंटा को रहा है एलको हल के साथ किसके साथ reaction कर रहा है alcohol के साथ यह अपने पास क्या है alcohol ठीक है फिर इसका reaction जब होता है तो हमें प्राप्त होता है आर लिए प्लस बाहर निकल जाता है एक सी एल पलस एक और पास बनके आता है पी ओ सी एल थी क्या बनके आता है श्टूडेंट पी ओ सी एल तरे तो यह हमारे पास बनके क्या आगया अलकाईल ऐल आइड क्या बनके आगया है अलकाईल है और इस कमपॉय थी इंप्वाटैन्ट है याद रखने ज़ोग है और क्या रियाक्सन जो है यह बहुत ही इंपक्रटैंट है इसको आप बी-विया लगा ले जैका यापको भीवि एक है इस स्टूडिन्ट तो इस छान पाउंट का बहुत इन्पोर्डेंट नाम है इसका नाम है फस्फोराइल कुछाइट क्या नाम है श्टूडेट फॉस्फोराइल ऐघ ठीक है तो यहां पी एक बार और द्यान दिया जब अलकाइल एलकोहल की अविकिरिया फोस्फोरस पेंटा कुलराइट के साथ हुआ तो हमारे पास क्या बन क्या गया प्रोडक्ट अलकाइल है प्लस यहां पे एक फ्लेवर आता है गंद आता है है एलकाया चीज का आता है है एलकाइल का तो हमारे पास एक और प्रोडक्ट में क्या है आ गया और नाम है अधो देखते हैं यहां रियक्शन हुआ कैसे तो आर बराबर हमने ले लिया आर बराबर हमने ले लिया सी एस्थिरी यानि मिधायर गुरूप और आर बराबर ले लिया अब एप्लिकेशन क्या जाए इसका और इसका रियक्शन करा दिया मैंने फॉस्पोरस पेंटाकॉलराइट के सांद और यहां पर हमारे पास बन किया गया पी और यहां आ गया कि एल थिरी और एक एल को मैंने और प्रसाउट गर लिया यहां पर इसको क्रॉस किजी यहां पर जो है इसको क्रॉस किजी हमारे पास प्रोडक्ट बन किया गया थिए थिरी अब देखिए आर की जगा पे जो है अब देखिए आर की जगाफ यह आ पे आप सी एस ठीड़े सकते हो सीटू एच काय लियूस अब देखिए इस सेवन ले सकते हैं एनिवेश भी देखिए ठीक सभी सिच्वेशन में हमारे पास बन की या अगा अलकाइल है रेक्ट क्या वंकिया अलकाइल है तो यह अपने प इंपोर्टेंट है और इस पर कुश्चन बनाया जाते हैं एक कुश्चन इस पर आता है हर एक साल कि जैसे मैं बता रहा हूं इस पर कुश्चन पुशा जाता है ऐसे कुश्चन जाता है आपकी एक्जाम में इस पर आपको इसका प्रोड़क्ट बताना रहेगा कि इसका अप्रोड़क्ट बताना रहेगा कि इसका प्रोड़क्ट क्या होगा जैसे इस ट्राइब का पुश्चन आता है एक नंबर जो है मैं दे रहा हूं आपके पास दिया रहेगा सी एच थे रहेगग कि इस टू कि एच टू और यहां पी रहेगा वेच पलस इसका रियक्षम करना है आपको पी सी एल फायर के यह आपको बनाने हैं अभी मैंने बताया है फॉस्पोरस पेंटाकॉलाइट के साथ हमें कि रिया किसका इलकॉहल का एक और पुश्चन आ जाता है CH3 CH2 CH2 OH पलस इसके सांथ रहता है HCl और यहां पर दिया रहता है ZNCl 2 तो मैंने पहले ही किलास में बता इसके पहले वाला जर्श किलास में बता आता है लुकास रियुजांट क्या होता है किए होता है कि बटा सकते हैं इसका इसको लोग अपने से लिख लेजे और इसको बना लेजेख डिकने अब आप्लों डेखते हैं नेस प्रिफलेशन नेक्ट प्रिपरेशन जो अल्कोहल के अंदर याता है इसका नाम दे दिए जाए फ्रॉम फ्रॉम रिड़क्शन अफ फ्रॉम रिड़क्शन अफ अल्कोहल फ्रॉम रिड़क्शन अफ अल्कोहल अल्कोहल के अल्कोहल के रिड़क्शन के द्वारा या रिड़क्शन से अल्कोहल के अल्कोहल के रिड़क्शन से तो देखें दो फेक्टर हमारे पास आता है पहला आता है रिड़क्शन और दूसरा आता है ऑक्सिडेशन ठीक है एकुलिबरियम के अंदर आपको जनना होता है तो यहां पी क्या करना है हमें रिड़क्शन करना है तो यहां पर बताना है कि जिस रिड़क्शन में खुछन करें यहां साथ और वहां पर oxygen का subtraction हो रहा हूं जिस reaction में hydrogen का जोग हो रहा हो और oxygen का हारास हो तो ऐसे chemical reaction को हम बोलते हैं reduction just opposite of this reaction अगर जिस आल और एड़ेशन हो रहा है और हैट्रोजन का रिड़ेक्षन हो रहा हो जो है यारि यमाग अप्लाई करना है अगर रिडेक्षन हो रहा है इस chemical reaction के अंदर hydrogen का क्या होगा जोग होगा और oxygen atom का वहां से क्या होगा elimination होगा हरास होगा subtraction होगा तो हमें क्या देखना है reduction of alcohol कि अगर हम alcohol को reduce कर रहे हैं अब चाहित कर रहे हैं तो हमें क्या पराप्थ हो रहा है ठीक है तो हम इसको देखते हैं इस reaction को समझते हैं हम ठीक है आर ओएच और इसको हम reduce करते हैं आइ अब रेड फोस्फोरस के उपस्तिती विए इसके उपस्तिती में student रेड फोस्फोरस और यह reaction होता है है कि है रोजन के उपस्तिती में क्यों सा प्रॉसेस होता है ह 성공 होता है हो या हो लाय कर दो हम आप यहां पर यहांब दिए और है यह जो हुआ से एसा विकरिया से बाहिंद क् मेटंतर है या बन जाता है या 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 इसा सुरह यह बाहर क्या होगा oxygen क्या बाहर होगा oxygen तो कौन सा प्रोसेस क्या लाएगा वह ठीक है तो हमें मिल जाता है प्रोड़क्ट आर और यहां पर मिल जाता है है एकस पलस बाहर हो जाता है एक्च दू ओ यानि और या रोट्ट है निया भावा रुट तो देखा जाएक इस डीक्सें से और गया हुआ है oxygen और इस रीक्षिजन में जुड़ा क्या है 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 यानि एक्ष्ट्रामी क्या देना पड़ रहा है इस रेक्शन के अंदर हाइडरोज तो कौन सा प्रोसेस हो रहा यहां पर रिड़क्स अब जस्ट लाइक एक चांपूल देखते हैं लोग इस पर क्या देखते हैं ठीक चांपूल अब आर बराबर कोई भी अलगाइल रेडिकल ले लिए आप मैंने क्या ले लिए और यहां फर्मूला अप्लाइक यह जाएं छी एच्टिरी की एच इसको मैंने रिडियूस कर दिया रेड फोस्फोरस के उपस्तिती में और हैलोजन के साथ हैलोजन के साथ तो यह हमारे पास बन किया गया cf3 और इसके साथ क्या गया X पलस बाहर क्या निकल गया हमारे पास H2O क्या बाहर निकल गया H2O तो यह कौन सा मेठर था हमारे पास E अब इसको आप कैसे लिख सकते हो तो आपको लिखना है जब एलकोहल को red phosphorus तथा halogen की उपस्थिती में reduce क्या जाता है है हमारे पास क्या प्राप्थ होता है अलकायल हैलाइट के प्राप्थी है इस केस में भी हम ही विरा अलकायल है ठास Q&A प्ली याद करना है या भी बहुत इंक्पोर्टन्ट रेक्षन है इसको इसको आप राइस डॉंट कर सकते हिं आगा में लोग अब देखते हैं इसी एलकोहर के अंदर ही आगे चलते हैं हम लोग और एफ के अंदर देखते हैं एफ फ्रॉम फ्रॉम थायोनील फ्रॉम थायोनील कुलरेट किसे अब हम लोग बना रहे हैं अलकाइल है थायोनील कुलरेट से किसे बना रहे हैं स्टुटेंट थायोनील कुलरेट से देखते हैं आर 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 ओएच पलस S-O-C-L-2 क्या इस कंपाउंट का नाम है? S-O-C-L-2 इसका नाम होता है थायोनील कुलरेट क्या नाम होता है इस्टुडेंट? थायोनील कुलरेट और यहाँ जब रियेक्शन करता है L बोहल के साथ तो हमारे पास बन के आ जाता है R X पलस S-O-2 या गैस के रूप में वेफोरेट हो जाता है पलस इसके साथ एक और चीज़ हमें मिल जाता है H-C-L क्या मिल जाता है इस्टुडेंट? H-C-L तो इस केस में भी हमारे पास बन के क्या आ गया? Alkyl Alkyl Highlight इसकेस में भी हमारे पास बन के क्या आ गया? Alkyl Highlight यानि जब एल्को हल्को Thionine Cooleride के साथ अभी क्रिया कराया जाता है तो Sulfur Dioxide के साथ हमें क्या पराफ हो जाता है? Alkyl Highlight क्या पराफ हो जाता है? Alkyl Highlight अब हम इस पर एक एक जांप फूल लेते हैं एक एक जांप फूल ले लिया R बराबर मैंने क्या ले लिया? R बराबर ले लिया जाए Student CH3 यहाँ पर ले लिया मैंने CH3 O और इसके साथ क्या ले लिया? H ठीक है? इसका रेक्शन करा दिया मैंने थाए और इसके साथ SO SO 1 CL यहाँ पर ले लिया जाए और 1 CL यहाँ पर ले लिया जाए यह bond यहाँ से बरेक होता है और यह bond यहाँ से बरेक होता है फाइनली हमारे पास बन किया जाता है CH3 CL पलस HCl पलस SO2 तो इस केस में भी हमारे पास क्या बन किया गया? का हालकाईल है यह लोड़? जालकाईल Х,ähänight चीक है तो यहाँ पर आपने पास ए लौो हब का परिपरेशन रेशन है इंड़ो हब बनाने का तरीका होता हे वह कतम होता है तो लो इसमें पहरा मेथट था वह था फ्रॉम लुकास रियजेंट क्या था फ्रॉम लुकास रियजेंट दूसरा मेधर था अपने पास लैग प्रीपरेशन अफ एलकोहल जिसमें हमने लिया था है ड्रोजन पुरमेड तीसरा मेधर था फॉस्पोरस ट्राइकुलराइड के द्वारा चौता था फॉस्पोरस था यहां पर यहां पर अल्कोहल से जो है रोजन बनाने की जो परिक्रिया है खतम होता है अब हम चलते हैं कि हाइड्रोकार्वन से हम अलकायल हैलाइट को गयसे पराप्त करेंगे वाव हमें देखना है कुछ क्यों मैं दे रहा हूँ जो आपको कर लेने हैं आपके नोट quk में और जो भी भूख है उसमें दिया हुआ है मिखा है कंप्लेट है कंप्लेट इस दा आप फॉलोईंग आप है कंप्लेट दा फॉलोईंग जो दो गेपी का जो एक्किंट अर्दाग कुछ आपके पास और जो कैसा रहेगा इन कंप्लेट रहेगा उसको आपको क्या करने हैं उसको आपको क्या करना पूरा धरना तो एलकौहल से मौश ब्ली ज्याधा चांस रहता है कि इस ट्राइब का पोस्चन अगर है यह रिंश कंदर से बनाये जा रहा है तो ज्यादा चांसल साई कि एलकौहल का पॉर्सन है उससे आएगा ठीक है बहुंत हjänे बहुत ही अलाग तरीके से यहां से पूछे जाते हैं जैसे एक कुश्चन आता है पहले स्टैप का कुश्चन देख लेते हैं हम लुग कि एक नंबर में जो दिया हुआ है हुआ है और सी एच थेरी कि प्रोड़क्ट लिगना है लेक्ट पूछा जाता है दो ऑफिछ थेरी पीजेशी टिरी अफिछ थेरी थे थेरी थे टूफ और इसके बंदर क्या है विए प्टली स्काऊंथ गुहां कि अनित्स पूछन हो रहा है या या इसका डिएक्something हो रहा है रेक्षन गोड़ाे रेकेहं है हुआ है सिसके लह दुरे हुआ है आ Oh इसका प्रोड़क्ट आपको लिखने है तो इसको आप लोग असानी से बना सकते हैं अगर आपको रियक्शन दिमाग में है आपको जो मैं अभी रियक्शन बोर्ट पे बताया हूं वह थोड़ा सा दिमाग में है तो आपको एक सकेंड की नहीं लगेगा इस टाइब की आपको बना सकते हैं ठेक है एक टाइब का और भी कुस्चन पूछा जाता है इसको राइट डाउन करने जी आप लोग अपने नोट बूप में इसको बना लिजेगा कि एक और टाइब का वोस्चन यहां से अराइज होता है जो चांव में अक्सर पूछा जाता है जो एक जाम में जो है अक्सर पूछा जाता है इस कोस्चन का हेडिंग रहता है वाट हैफेंस क्या होता है तो इस टाइब का कुस्चन भी आता है जाम में अक्सर पूछा जाते हैं सिवेसी में भी ऐसी कोस्चन है राइज होते हैं जैसे पहला कोस्चन है माल लेजिए सपोस्च देख पहला कोस्चन है माल लेजिए सपोस्च देख आप से पूछा जा रहा है क्या होता है ठीक है क्या होता है क्या होता है जब जब मिधाइल एल्कोहलको रेंड फोस्फोरस या लाल औरक्त लाल औरक्त लाल औरक्त को हिंदे में इंग्रिस में बोला जाता है रेंड फोस्फोरस क्या होता है जब मिधाइल एल्कोहलको लाल औरक्त यानि रेंड फोस्फोरस के उपस्थिती में के उपस्थिती में है लोजन के सांथ है लोजन के सांथ है लोजन के सांथ और क्रिट किया जाता है और क्रिट किया जाता है यहां पर आपके पास क्या कोश्चन है क्या होता है जब मिधाइल एल्कोहलको लाल और रक्त के उपस्थिती में है लोजन के सांथ और क्रिट किया जाता है तो यहां भी आपको अपना धिमाग करना है क्या दिमाग लगाना है कि यहां पर मिधाइल यहां पर लाल फॉसपोरेस की उपस्तिती में पूछा जा रहा है और किसके सांथ आप तो हमने हमने देखा है इस रियेक्शन को और हमने एलकॉल से क्या बनाए है अभी बनाए हमें थोड़ी दिर पहले तो आपको एंसर मी क्या बता अंगम अब आपको एंसलके लिकिना है कि जब यह दोड़ान करें नात हिश्क सब्क किया जाता है कि कि सबसे पहले क्या है सिद्धी और यहां पी मिद्ध हैं वो सो एड़ा करोने विए वाँ फूक्त होड़ानि हमारे पास क्या हो रहा है हो रहा है क्या हो रहा है रिडक्शन हो रहा है हमारे पार स्कूर्य बूंगी क्या आजायगा सी ए सटेरी थिल पलस बाहर क्या हो जाएगा है कि यह वार हो जागा स्टू अ हिता है हिस रहें हो गया है हिस रेक्षायक्षिन और गॉश्च रहें जो भी इस ट्रेटमेंट दीया वा वख़ो पर लाएं और एक्षिक विद्धन असले पहतने हैं असाल है इस तरह की कोस्टन आते हैं यह वह इतलए इस ओर आते हैं जाल में आते हैं यह खैसे कि में अर्पास कोश्टन रहेंगे अपनेशन लिखना है और दम नीदेटमेट्स और नम आविकंचे क arguing कहत fault सीधा सीधा question आता है इसपे जब अविक्रिया फोस्फोरस प dispar के सांत होती है आ कि थायुनियल को नहीं होती है बस आपको देखना है और रिएक्शन को लेइड़ रहना है इंसद मिल गया बिलगें पर गया गया इस तरी इस तर ग Beach कम है हम पहले पढ़ना है अगर एक बार में नहीं समझ में आ रहा है तो दो बार तीन बार चार बार रिडिंग लगाना है उसको फिर उसको टैकल करना है अब यहां पर अपना प्रिपरेशन जो है वहां के द्वारा समाथ होता है इस ट्राइब को देखते रहना है आपके बुक में दिया हुआ है जो आपके पास कुस्चिन बैंके उसमें भी इस्टाइब को मिल जाएंगे तो आपको प्रैक्टिस करना है ठीक है थोड़ा सा मैं इस टॉपिक से हटके बाताना चाहता हूं अगर अगर तीन है रोजन ग्रूप किसी साइकल में आ जाए तो उसके लिए हम यूज करते हैं सी क्या यूज करते हैं सी ठीक है दूसरा भी वे है कि इधर देख लेते हैं इसको कि देखाया है कि अगर तीन होमोलोगस अगर है लोजन किसी रिंग के साथ आ जाता है तो उसको हम लोग लिखते हैं सी क्या लिखते हैं सी मैंने बताया था पिछली क्लास में कि क्या होता है जैसे हम लोग पारा अर्थों होते हैं सेम वहीं चीज़ है कि अगर तीन होमोलोगस लोजन आ गया तो उसको हम लोग क्या नाम लेंगे तो आज के लेक्चर को यहीं तक रखा जाए अगले क्लास में हम लोग देखेंगे कि फिरी रेडिकल से कैसे बना जा रहा है दिए जोटाइजेशन से कैसे बना जा होता है तो आज यहीं स्टॉप किया जाए थैंक्यू बेस्ट अफ लग